से आप सभी का स्वागत है। जय श्री राम। चलिए बात कर लेते हैं कल के दिन bank nifty में किस तरीके से ओपनिंग हो सकती है, क्या इंपॉर्टेंट हमारे लेवल हो सकते हैं, उसके पीछे क्या साइकोलॉजी लेवल हो सकता है। अब देखिए, सबसे पहले अगर हम देखें तो आज अचानक काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिली और आज का बड़ा टॉपिक यही है कि जो बड़ी तेज़ी हमको देखने को मिली क्या ये कंटिन्यू रह सकती है। उसके पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आज देखिए, आज अगर आप देखोगे तो इस वाले लेवल को देखिए ब्रेक किया है, जो कि ये वाला जो प्राइस था जो कि आपका देखिए फिफ्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी फिफ्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्योंकि आज के दिन सबसे ज़्यादा अगर मैं बात करूं तो सेलर आपके इसी जगह बैठे हुए थे। लेकिन फिर देखिए जो हमको इस जगह क्लोजिंग देखने को मिली वो fifty one thousand six hundred sixty eight के समथिंग हमको देखने को मिली, यानी ऑलमोस्ट अगर हम बात करें तो अपने यहाँ पे देखिए जो सेलर बैठे हुए थे उसके ऊपर 168 पॉइंट आपका ऊपर जाके प्लस में जाके बंद हुआ। लेकिन इसने देखिए जो हाई मारा था वो अगर मैं बात करूं तो 51,900 के आसपास हमको हाई देखने वाला। अब देखिए अगर आप मुझे फॉलो कर रहे होगे या आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा कि ये बात तो देखिए आज की हुई है, आज हमको तेज़ी देखने वाली है, लेकिन आपको ये बात पता होना चाहिए कि इस जगह से देखिए जो आपका पूरा साइडवेज देखिए मार्केट था और साइडवेज मार्केट होने के बाद भी देखिए इसने जो नीचे की साइड लो मारा था पचास हज़ार चार सौ का, ठीक है, पचास हज़ार चार सौ का। उस समय देखिए मैंने एक वीडियो पब्लिश किया था आपके लिए जिसमें मैंने आपको बताया था कि एफ आई एस ने सिर्फ देखिए इस जगह छह सौ करोड़ की बिकवाली की है, लेकिन डी आई एस ने इस जगह देखिए इस जगह दो हज़ार करोड़ की देखिए खरीदारी की है। आपको याद है ये वाला वीडियो, इसमें मैंने आपको बताया था कि एफ आई एस ने सिर्फ 600 करोड़ की बिकवाली की है और डी आई एस ने देखिए इस जगह दो सौ क-, दो हज़ार करोड़ के आसपास की खरीदारी की है। यानी इस जगह हो क्या रहा था कि अगर आप देखो तो मार्केट में जो आपके बायर थे और इस जगह देखिए जो इस जगह देखिए जिन लोगों ने सेलिंग किया था उनके सिर्फ एस एल हिट हुए थे मार्केट के अंदर। अब समझते हैं कि अब कैसे काम करना है। देखिए इस चार्ट को अगर आप देखोगे तो देखिए फाइव मिनट का चार्ट मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। अब इसके ऊपर देखिए तर्क बहुत सारे निकलते हैं कि मार्केट में ये डेटा आया, मार्केट में वो डेटा आया, मार्केट में ऐसा हो गया था जिसके वजह से इतनी तेज़ी आ गई थी, मार्केट में वैसा हो गया था। लेकिन ऐसे चीज़ें काम नहीं करती हैं, ठीक है। मार्केट को सिर्फ एक ट्रिगर चाहिए होता है। वो आज के दिन अगर आप देखोगे तो निफ्टी ने देखिए लाइफ हाई को टच किया, ठीक है, लाइफ हाई को टच किया। अब यहाँ पे देखिए होता क्या है कि जब हम चीज़ों को देखते हैं अब जब हम न्यूज़ को देखते हैं तो चीज़ें हमको कहीं देखने को मिलती है, लेकिन हम रियल में न्यूज़ को देखते हैं तो न्यूज़ वालों को खुद को नहीं पता रहता कि ये हुआ क्या, ये अचानक तेज़ी आया क्यों है, लेकिन उसके अंदर से हम तर्क निकाल सकते हैं और तर्क निकालने की काफ़ी अलग अलग चीज़ें होती हैं। देखिए जैसे कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको कुछ समय पहले देखिए अभी मैंने एक वीडियो पब्लिश किया था जिसमें मैंने देखिए एफ आई एस के ऊपर, डी आई एस के ऊपर दोनों ने देखिए खरीदारी की, ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको बताया। फिर मैंने आपको ये भी बोला था कि अब शांति खत्म हो चुकी है, अब मार्केट में आएगा दमदार तेजी, ठीक है, एक्सपायरी में जैकपॉट लगने वाला है, ठीक है, ये चीज़ें तो मैंने आपको बता ही दिया था। बाकी आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस, इस तरीके से आप सब्सक्राइब कीजिए और ये ऑल बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। और देखिए ये हमारा बिल्कुल फ्री Telegram है, इस पर देखिए मैंने एक बुक भी पब्लिश किया है जो आपकी साइकोलॉजी को, आपकी ट्रेडिंग के जो प्राइस एक्शन को, जो रेंज में देखिए आप फंस जाते हो वो उन चीज़ों को देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से आप सीख सकते हो, बिल्कुल फ्री है। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे हम क्या क्या करके चल सकते हैं। सबसे पहले आप इस जगह देखिए हम साइकोलॉजी को समझेंगे, पहले मार्केट की साइकोलॉजी इस जगह है क्या। तो यहाँ पे देखिए अगर मैं यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे देखिए बॉक्स लगा के आपको दिखाना चाहूँ तो ये वाली जो रेंज है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जितने भी सेलर थे वो आपके ट्रैप हो चुके हैं आज के दिन। और देखिए यहाँ पे जो आपका अचानक एक अच्छी खासी जो तेज़ी हमको देखने को मिली वो साढ़े छः सौ पॉइंटों के आसपास की हमको ये तेज़ी देखने को मिली, ठीक ठीक है। और इसकी अगर देखिए मैं यहाँ पे अगर एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँ तो इसके अंदर जो रेंज इस जगह बनी थी उस रेंज को इसने ब्रेक किया है। प्लस अगर मैं नीचे से इसकी बात करता हूँ, इसके लो से अगर मैं बात करता हूँ, लो से हमको कितने पॉइंटों की तेज़ी देखने वाली, 850 पॉइंटों की तेज़ी देखने वाली, ठीक है। अब देखिए इसमें हो क्या सकता है, सबसे पहले कि जो तेज़ी देखने वाली है वो खड़ी तेज़ी देखने वाली है, और खड़ी तेज़ी में क्या होता है कई बार प्रॉफिट बुकिंग भी आ जाती है। तो अब इसमें देखिए हमको क्या करना है कि अब हमारा देखिए आपका जो आपका 51,600 का ये इम्पोर्टेंट सपोर्ट है, ठीक है, ये आपका क्या है इम्पोर्टेंट सपोर्ट देखने को मिलेगा। अगर इस सपोर्ट को जो आपका ब्रेक करता है तो कहीं ना कहीं एक हमको सेलिंग देखने को मिल सकती है। और जो सेलिंग होगी वो ऐसा नहीं है कि सेलिंग सिर्फ सेलिंग के लिए सेलिंग होगा, ऐसा नहीं है। वो क्या होगा कि जितने भी देखिए यहाँ पे जो आपके यहाँ पे देखिए बैठे हुए थे बायर, क्योंकि अचानक जब बड़ा पैसा मिल जाता ना और जो मूव आपके दिन आया था, क्योंकि आज के दिन देखिए एक्सपायरी भी था निफ्टी का, तो उसका भी थोड़ा मूव देखने वाला है। और इस मूव में देखिए एक चीज़ मैं क्लियर करता हूँ, आज के दिन पोर्टफोलियो नहीं भगा है, लेकिन आज के दिन आपका bank nifty और निफ्टी भगा है, यानी जो हैवी वेट स्टॉक थे जैसे कि आईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, फिर अगर मैं इस जगह बात करूँ एसबीआई हो गया, आप इस जगह चले जाइए कि आपका इस जगह रिलायंस हो गया, ठीक है। तो हैवी वेट स्टॉक भगे हैं आज के दिन। अगर इसके नीचे निकलता है तो हम यहाँ पे देखिए सेलिंग करने का प्लान कर सकते हैं, जिसमें देखिए मुझे ऐसा लगता है कि नीचे की साइड जो आपको टारगेट देखने को मिलेगा वो आपका 51,500, फिर आपका 51,400, फिर आपका 51,300 और फिर आपका 51,200, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आई। अब देखिए ये उन लोगों के लिए जिनको सेलिंग करना ही करना है, ठीक है। लेकिन अब मेरा व्यू क्या है, अब मेरे व्यू को आप समझिए कि मेरा व्यू क्या है, मेरा पर्सनल व्यू क्या है, या मुझे ऐसा क्या लगता है, या मैं किस तरीके से इस जगह मार्केट को इस जगह समझने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो मुझे तो देखिए सबसे पहले दो रेंज काफ़ी अच्छी लगती है। एक रेंज हम इस जगह समझेंगे जो नीचे की साइड है वो हम समझेंगे बाइंग रेंज, ठीक है। एक रेंज हम ऊपर की साइड समझेंगे जिसको हम देखें बोलेंगे कि ब्रेकआउट रेंज, ठीक है। हमको दो रेंज इस जगह समझना है। तो पहले जो नीचे रेंज हमारी है बाइंग रेंज, वो बाइंग रेंज रहेगा देखिए इस जगह, जे वाला हमारा बाइंग रेंज रहेगा, ठीक है, जे वाला। अगर ये नीचे मिलता है किसी वजह से सेलिंग आता है तो हम देखिए इस जगह 51,100 के लेके हम 51,200 के पास हम इस जगह बाइंग करने में कंफर्टेबल हैं, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि मार्केट में देखिए अच्छी तेज़ी बनी और यहाँ पे भी अगर आप देखो तो लास्ट में देखिए एक अच्छी तेज़ी बनी थी। तेज़ी बनने के बाद क्या हुआ, इस जगह क्लोजिंग हुआ, लेकिन दूसरे दिन ही देखिए आपको इस जगह सेलिंग देखने को मिली थी। ये हुआ था देखिए यहाँ पे चार तारीख को, चार तारीख को। अब आप सोचिए कि यहाँ पे जिन लोगों ने बाइंग किया, ठीक है, इस जगह जिन लोगों ने पोजीशन बनाया इस जगह, उनका तो अच्छा पैसा बना, लेकिन जिन लोगों ने यहाँ पे होल्ड किया उनका देखिए इस जगह लॉस हुआ है, ठीक है। तो मार्केट दोनों तरीके से रिएक्ट करता है, हमको दोनों तरीके से इस जगह सोचना है। अब देखिए यहाँ पे अगर ये नीचे मिलता है तो यहाँ पे हम बाइंग करने की कोशिश करेंगे और ऑलमोस्ट यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो 400 से लेके आपको 500 पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर ये नीचे मिलता है तो नीचे हमको शॉर्ट नहीं करना है, ठीक है, नीचे हमको शॉर्ट नहीं करना है। नीचे हमारा ये बाइंग वाला प्राइस है जो कि आपका 51,000, इक्यावन हज़ार सौ से लेके इक्यावन हज़ार दो सौ तक हमारा बाइंग वाला प्राइस रहेगा इस जगह, ठीक है। और यहाँ पे भी देखिए कैसे बाइंग करना है, जैसे कि यहाँ पे आया, यहाँ पे आने के बाद थोड़ा कंसोलिडेट किया, फिर इसने ऊपर की साइड निकाला तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हमको मिलेगा। अब ब्रेकआउट वाली चीज़ को हम कैसे समझेंगे, तो यहाँ पे आप देखिए 30 मिनट के चार्ट को देखिए, 30 मिनट के चार्ट को अगर आप क्लियर देखिए यहाँ पे देखोगे तो ये अब हम कहाँ पे आ चुके हैं, इस वाली रेंज में आ चुके हैं, ये वाली। और ये रेंज हमारी कब की थी, ये अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए अगस्त, हम ये इस जगह पहुँच चुके हैं अगस्त में, ठीक है। अब जो ऊपर की साइड हमारे पास एक इस जगह रजिस्टेंस है, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखो तो यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे सेलर बैठे हुए हैं, इन सेलर ने थोड़ा तो देखिए इसमें दम लगाया हुआ क्योंकि एक्सपायरी है, और आज के दिन अगर आप देखो ना तो बहुत अच्छी तेज़ी से हमारे प्रीमियम बढ़ते हुए दिखाई दिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या सेलर बैठे हुए हैं। अब इसमें नया तेज़ी कब देखने को मिलेगा, जब आपका ये 51,800, ठीक है, अगर ये 51,800 के ऊपर क्लोजिंग कर देता है और इसके ऊपर हमको किस टाइम फ्रेम की क्लोजिंग चाहिए, टाइम फ्रेम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए आजकल मैं डेली वीडियो आपके लिए पब्लिश नहीं कर पा रहा हूँ, इसका आपको बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर आप डेली वीडियो पब्लिश नहीं कर पा रहे हो, क्या है क्या बात है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा अभी हमारा सेटअप बिल्कुल तैयार होने वाला है और बहुत जल्दी आप लाइव स्टिंग में, live market में हमको देखने वाले हो। live market में जो भी चीज़ें होती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सब्र रखिए और बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं बैक में, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए आने वाली हैं, ठीक है। तो बिल्कुल अपडेट रहिए, क्योंकि अब जो चीज़ें हैं वो मैं आपके लिए और अच्छे तरीके से कैसे कर सकते हैं वो आपके लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ। इसलिए देखिए वीडियो को पूरा देखा करो, वीडियो को लाइक किया करो, शेयर किया करो। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर लीजिए, आप पूरी तैयारी से तैयार रहिए, बाकी हमारी तैयारी पूरी होने वाली है, ठीक है। तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर देखिए हम इसमें ऑलमोस्ट न्यू ब्रेकआउट की कोशिश करेंगे। न्यू ब्रेकआउट हमको कब देखने को मिलेगा, जब 30 मिनट का चार्ट आपका किस तरीके से, जैसे कि ये चार्ट है और ये कैंडल है, आपका ओपनिंग नीचे की साइड हो लेकिन क्लोजिंग हमको ऊपर की साइड चाहिए, यानी क्लोजिंग वाला जो प्राइस है वो आपका देखिए इस जगह 51,800 की अगर ये ऊपर निकलता है तो हम इस रजिस्टेंस तक पहले पहुंचेंगे जो कि हमारा वन रजिस्टेंस है, फिर टू रजिस्टेंस हम यहाँ तक पहुंचेंगे जो कि हमारा दूसरा रजिस्टेंस है। ये वाला जो रजिस्टेंस है हमारा देखिए आपका 50, इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो कि हमारा देखिए 52,200, ठीक है, यहाँ तक हम पहुँचने की कोशिश करेंगे। फिर हमारा देखिए जो ऊपर की साइड है इस जगह 52,200 से फिर ऊपर की साइड जो हमारा है वो 52,600, यानी ऑलमोस्ट अभी भी ऐसा लगता है कि मार्केट में और तेज़ी है और और ऊपर तक हम इसमें जाने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपका 51,800 के ऊपर अगर ये क्लोजिंग दे देता है तो 30 मिनट की कैंडल को हम ऊपर क्लोजिंग करते हुए देखेंगे और फिर उसके ऊपर हम निकलते हैं तो ऑलमोस्ट आप ये समझिए कि 400 से लेकर 400 से लेकर 800 पॉइंटों की और अच्छी तेज़ी, यानी और अच्छी तेज़ी हमको यहाँ पे देखने को मिल सकती है अपसाइड, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आई। अब देखिए यहाँ पे अगर हम इसमें देखते हैं कि अभी देखिए वन डे का कैंडल किस तरीके का बना है, तो वन डे का कैंडल देखिए क्लियर कट, आपको क्लियर कट देखिए यहाँ पे चीज़ें आपको दिखाई देगी, क्लियर कट देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। जैसे कि देखिए एफ आई एस का डेटा हम अक्सर देखते हैं, एफ आई एस के डेटा के डेटा के ऊपर हमारी अक्सर नज़र रहती है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो डेटा जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट डेटा बन जाता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखिए पैसा लगा हुआ है, जो इन्वेस्टर है ना उन्होंने पैसा लगाया। अब यहाँ पे देखिए 11 तारीख को क्या हुआ, 11 सितंबर को एफ आई एस ने बाइंग किया 1755 करोड़ की।
क्या हुआ, 10 सितंबर को एफ आई एस ने बाइंग किया 2208 करोड़ के। फिर 9 सितंबर को क्या हुआ, एफ आई एस ने बाइंग किया एक हज़ार एक सौ सत्तर पिचासी करोड़ के आसपास। लेकिन डी आई एस तो पहले से ही फॉर्म में, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 2 सितंबर को देखिए कितना बाइंग किया था, तीन, ए, तीन सौ पचपन करोड़ के आसपास। फिर देखिए यहाँ पे 95 करोड़ के आसपास। फिर हमको जो देखने को मिला नीचे की साइड अगर मैं इसमें बात करूँ तो फिर जगह देखिए 2970 करोड़ के आसपास, 2101 करोड़ के आसपास, 1170 करोड़ के आसपास। फिर देखिए यहाँ पे थोड़ी सी एक प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर 230 करोड़ के आसपास। और नेट नेट अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए 7260 करोड़ के आसपास की नेट नेट इस जगह खरीदारी है डी आई एस की तरफ से। और अभी आप देखोगे तो एफ आई एस भी 6540 करोड़ के आसपास की खरीदारी नेट नेट इस जगह करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो देखिए जो इम्पोर्टेंट डेटा है जो आपको देखना चाहिए, इससे मार्केट में बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं। अब देखिए यहाँ पे अपन समझते हैं ये आपका क्या है। यहाँ पे अगर आप क्लियर कट देखोगे तो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे कि अगर मैं बात करूँ सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए अगर मैं डेटा की बात करता हूँ तो यहाँ पे देखिए हो क्या रहा है। सबसे पहले जो आपका नीचे के लेवल था, जो आपका ब्रेकआउट करने की कोशिश किया लेकिन फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं किया, ठीक है। यहाँ पे फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा ये वाला जो लेवल था, जैसे कि देखिए यहाँ पे अगर आप देखो तो क्लियर कट देखिए इस वाले प्राइस को इसने ब्रेकआउट किया जो कि आपका 51,600, ठीक है। पहले इसने सेलिंग आया था और सेलिंग आने के बाद देखिए इसमें वी रिकवरी आई है, इसको हम बोलते हैं वी रिकवरी, यानी जितनी तेज़ी से बाजार नीचे की साइड आता उतनी तेज़ी से आपका ऊपर की साइड जाता हुआ दिखाई देता है। अब देखिए अब जो इसमें रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा वो जे वाला देखने को मिलेगा, यानी अभी और तेज़ी हमको देखने को मिल सकती है। इस कैंडल के बाद एक और कैंडल मुझे इस जगह पॉजिटिव दिखाई दे रही है। फिर उसके बाद थोड़ा कंसोलिडेट इस वाले जोन में कर सकता है जो कि आपका 52,400 से लेके 52,600, ठीक है। तो आज के दिन जो आपके सेलर थे वो बहुत अच्छे खासे देखे इसके मार्केट के अंदर ट्रैप होते हुए दिखाई दिए। सपोर्ट एंड रजिस्टेंस मैंने आपको बताई दिए। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।